नमस्कार मेडिकल माइक में आपका स्वागत है भारत में दही के शौकीन लोगों की कमी नहीं है सुबह का नास्ता हो या रात का डिनर को हर पहर हर इस स्वाधिस्ट टेरी प्रोड़क्ट को खाना पसंद करते हैं कुछ लोग इसे अपने भोजन के साथ मिला कर तो कुछ ऊपार्स करने के लिए किसी दूसरे फूड आईटम की जोरूरत नहीं पड़ती हलांके लोग अपने मुघ के स्वाध में इदाफा करने के लिए इसे अल姿 लग बल्ट चीजों मिलाकर ख्थें लोग जिनमी मिलाकर, कुछ लोग नमक मिलाकर खेए अब सवाल है कि क्या दह दही में नमक डाल कर खाना चाहिए आइरवेद की माने तो दही एसीडिक होता है इसका सेवन करने से शरीड में कफ और पीत बढ़ सकता है हलांके दही वात को कम करने में मददगार है अगर आप दही में ज़्यादा मात्रा में नमक मिलाते हैं तो इससे पीत और कफ बढ़ सक सकता है नमक anti-bacterial होता है यही वज़ा है कि यह दही में पायाज आने वाले अच्छे bacteria को मार सकता है जिन लोगों को high blood pressure की problem है उन्हें दही में नमक का सेवन करने से बचना चाहिए क्योंकि यह उनके blood pressure को बढ़ा सकता है इसके अलावा दही में नमक का सेवन करने से dementia, hypertension, stroke और दिल से जोड़ी बीमारियों पर खत्रा बढ़ सकता है, दही में नमक किन लोगों को डालना चाहिए, अगर किसी को दही में मौझूद vitamin C की वज़ा से acidity की समस्या होती है, तो वो दही में थोड़ी मात्रा में नमक मिला सकते हैं, लेकिन जादा नहीं मिलाना है, इसके अलबा diabetes के मरीज भी दही में एक चुटकी नमक मिला सकते हैं, क्या दही में चिनी डाल कर खाना चाहिए, आईरवेद के मताबित दही में चिन का कॉंबिनेशन पेट के लिए healthy माना जाता है, या पीत दोश को कम करने का काम करता है, पाचन से जुड़ी समस्याओं का इलाज करता है, आईरवेद दही को मिस्री, चीनी, घी, सैद और मुझ दाल के साथ मिला कर खाने की सलाह देता है, दही में मिस्री और सैद दाल कर खा चीनी डालने से परहेज करना चाहिए क्योंकि इससे वजन और बढ़ सकता है, दिल के मरीजों और diabetes से पेडित लोगों को भी दही में चीनी डालने से बचना चाहिए, ऐसे ही खबरों के लिए देखतेरी medical mike साथ हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें, तन्यवाद